हेलो दोस्तों, welcome back with the new video. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाला हूं पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड के बारे में। इसका हम लोग एक टेक्निकल एनालिसिस देखेंगे, देखते हैं कि हमें इसमें सपोर्ट जोन्स कहां पर देखने को मिल रहे हैं और रेजिस्टेंस जोन्स कहां पर देखने को मिल रहे हैं, जिससे हमें ये पता लग सके कि आने वाले दिनों में इसका प्राइस मूवमेंट किस तरीके का रह सकता है। तो चलिए जल्दी से मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। उसके पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। इसके अलावा अगर आपका कोई भी सवाल है इस वीडियो के रिगार्डिंग या फिर स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग तो आप कमेंट बॉक्स से मुझसे पूछ सकते हैं, आपको उसका रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने अपने ट्रेडिंग व्यू के टर्मिनल पे पावर फाइनेंस का चार्ट ओपन कर रखा है और इसको डेली टाइम फ्रेम पे सेट किया है। आज के दिन पे जो इसकी क्लोजिंग प्राइस है वो 482 रुपीज़ है एंड आप देख सकते हैं इसका जो 52 वीक हाई बना था वो था 580 रुपीज़ पे। तो अगर आप इसकी 52 वीक हाई से इसकी करंट मार्केट प्राइस को कंपेयर करोगे तो आपको देखने को मिलेगा स्टॉक अपने 52 वीक हाई से अभी करीबन 16% नीचे गिर चुका है। क्या अभी इसमें आपको और गिरावट देखने को मिलेगी, ये आपको वीडियो में आगे पता लगेगा। बट उसके पहले आप मुझे ये कमेंट करके बताइए, क्या आपके पोर्टफोलियो में पीएफसी का स्टॉक है? अगर है तो आपने उसे किस प्राइस पर बाय किया था? ऐसा तो नहीं आपने उसे 52 वीक हाई जोन पर बाय करके रखा हुआ है। अगर वहाँ पर बाय कर रखा है तब तो अभी आपको ये 16% का लॉस दे ही रहा होगा। तो चलिए अभी हम लोग यहाँ पर अपने सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन्स देख लेते हैं। तो अभी मैंने यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन्स ड्रॉ कर लिए हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले तो ये देखना पड़ेगा कि स्टॉक में जो अप ट्रेंड बना हुआ था वो एक ट्रेंड लाइन के बेसिस पर बना हुआ था, जिस ट्रेंड लाइन पर से सपोर्ट लेके स्टॉक में बार बार हायर हाइस का फॉर्मेशन हो रहा था। ये आप देख सकते हैं ये ट्रेंड लाइन है। इस ट्रेंड लाइन को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर 26 अक्टूबर 2023 की जो कैंडल है उसका लो जोड़ा, देन इसके बाद यहाँ पर 20 मार्च 2024 की जो कैंडल है इसका लो जोड़ा। ये दो पॉइंट जोड़ करके ये ट्रेंड लाइन बनाई एंड आप देख सकते हैं इसी ट्रेंड लाइन पर स्टॉक को इस जगह पे 4 जून को सपोर्ट मिला। देन इसके बाद आप देख सकते हैं 6 अगस्त को फिर से सपोर्ट मिला एंड यहाँ पर से सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक में फिर ऊपर का एक मूवमेंट आती है। बट आप देख सकते हैं रिसेंट में यहाँ पर 11 सितंबर के बाद इस वाली ट्रेंड लाइन का यहाँ पर ब्रेकडाउन हुआ है एंड फिर इसके बाद आप देख सकते हैं 13 सितंबर के बाद से जो भी कैंडल्स बनी है उनकी क्लोजिंग इस ट्रेंड लाइन के नीचे ही हुई है, जो कि क्या शो करता है कि इस स्टॉक के अंदर अभी अप ट्रेंड खत्म हो चुका है। या तो अभी आने वाले दिनों में जो स्टॉक है वो साइडवेज मूवमेंट आपको दिखाएगा या फिर यहाँ पर आपको एक डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पर डाउन ट्रेंड देखने को मिलता है तो अभी हम लोग ये देख लेते हैं कि हमें इसमें सपोर्ट जोन्स कहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहला जो सपोर्ट जोन देखने को मिल रहा है हमें वो है यहाँ पर 474 रुपीज़ के जोन पे, जहाँ पर स्टॉक जो है वो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर एक बार रिजेक्शन लेता है। रिजेक्शन लेने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर एक बार फिर से रिजेक्शन मिलता है। इसी जगह पर आप देख सकते हैं ये जो जोन है ये यहाँ पर एक सपोर्ट के तौर पर भी काम कर चुका है, यहाँ पर फिर से एक सपोर्ट के तौर पर काम कर चुका है। तो इसीलिए 474 रुपीज़ का जो जोन है वो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट के तौर पर एक्ट करेगा। अगर इसका ब्रेकडाउन होता है देन जो सपोर्ट मिल सकता है स्टॉक को वो यहाँ पर 427 रुपीज़ के जोन पे देखने को मिलेगा, जहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉक को इस जगह रिजेक्शन मिल चुका है, यहाँ पर फिर से रिजेक्शन मिला, यहाँ पर फिर से रिजेक्शन मिला। तो इसीलिए आप देख सकते हैं ये जो जोन है ये यहाँ पर अभी आने वाले दिनों में एक सपोर्ट के तौर पर एक्ट कर सकता है। और फिर अगर इसका भी ब्रेकडाउन होता है देन जो हमें सपोर्ट देखने को मिल रहा है वो है यहाँ पर 382 रुपीज़ के जोन पे, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बार रेजिस्टेंस के तौर पर भी एक्ट कर चुका है। बाद में जब ब्रेकआउट हुआ तो ये जो जोन है ये आप देख सकते हैं यहाँ पर सपोर्ट के तौर पर भी एक्ट करा है, यहाँ पर फिर से सपोर्ट लिया, यहाँ पर फिर से सपोर्ट लिया, तो मल्टीपल टाइम्स ये जो जोन है ये सपोर्ट के तौर पर ऑलरेडी एक्ट कर चुका है। तो इसीलिए यहाँ पर ये 428 रुपीज़ का जोन अगर ब्रेक करता है देन स्टॉक को जो सपोर्ट है वो यहाँ पर 382 रुपीज़ के जोन पे देखने को मिलेगा। तो अभी फिलहाल इस स्टॉक में हमको कुछ ये सपोर्ट जोन्स देखने को मिल रहे हैं। अभी अगर आप रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो स्टॉक के लिए जो सबसे पहला रेजिस्टेंस रह सकता है वो ये ट्रेंड लाइन के बेसिस पे रह सकता है। ये ट्रेंड लाइन जो कि पहले एक सपोर्ट के तौर पर काम कर रही थी, ये बाद में यहाँ पर एक रेजिस्टेंस के तौर पर काम कर सकती है। एंड अगर इस ट्रेंड लाइन का यहाँ पर ब्रेकआउट आता है देन स्टॉक को जो रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा वो यहाँ पर 560 रुपीस के जोन पर देखने को मिल सकता है, जहाँ पर स्टॉक को आप देख सकते हैं इस जगह पे रिजेक्शन मिला था एंड यहाँ पर फिर से रिजेक्शन मिला, इसके पहले यहाँ पर भी रिजेक्शन मिल चुका है। तो इसीलिए जो यहाँ पर अगला रेजिस्टेंस रहेगा वो 560 रुपीज का जोन रहेगा। अगर इसका यहाँ पर ब्रेकआउट आता है देन स्टॉक को सबसे पहले इसका 52 वीक हाई जोन क्रॉस करना पड़ेगा, दैट इज 580 रुपीज़। एंड अगर इसका भी ब्रेकआउट आता है तब स्टॉक में आपको नए हाइज देखने को मिल सकते हैं एंड एक नया 52 वीक हाई देखने को मिल सकता है। बट यहाँ पर आप अभी क्लियरली देख सकते हैं स्टॉक में ट्रेंड लाइन ब्रेक हो चुकी है, दैट मीन्स स्टॉक में आपको आने वाले दिनों में साइडवेज या फिर आपको यहाँ पर एक डाउन ट्रेंड मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो अभी अगर आपका सवाल है क्या हमें इस स्टॉक को होल्ड करना चाहिए, तो बिल्कुल इस स्टॉक को होल्ड करना चाहिए। स्टॉक में जो बुलिश मूवमेंट आनी थी वो यहाँ पर काफ़ी टाइम तक आई भी है, तो अच्छे खासे रिटर्न्स बना करके भी दिए हैं। अभी क्या समय चल रहा है, अभी कई सारे स्टॉक्स हैं, खासकर पीएसयू स्टॉक्स हो गए, डिफेंस के स्टॉक्स हो गए, जिन्होंने अच्छे खासे रिटर्न्स बना करके दिए हैं एक टाइम पे। वो सभी स्टॉक्स में अभी यहाँ पर आपको एक साइडवेज मूवमेंट देखने को मिलेगा। तो जब कभी भी साइडवेज मूवमेंट स्टॉक्स में देखने को मिलता है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टाइम होता है किसी भी स्टॉक को और ज़्यादा क्वांटिटी में एक्यूमुलेट करने का। तो अगर आप फंडामेंटल वाइज जाएंगे तो पीएफसी का जो स्टॉक है ये फंडामेंटल इसके काफ़ी स्ट्रांग है, तो इसीलिए आप लोग इसको सपोर्ट जोन्स पे एक्यूमुलेट कर सकते हैं और ज़्यादा नई पोजीशंस बना सकते हैं। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।